Cultural region of the world. Culture हमेशा से geography का एक इंपॉर्टेंट पार्ट रहा है। इनफैक्ट अगर हम रीजन के बारे में बात करें तो कॉन्सेप्ट ऑफ रीजन जो हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, इसकी शुरुआत कहीं ना कहीं हमें एंशिएंट ज्योग्राफर के टाइम पीरियड से ही देखने को मिल जाती है। इसके बाद से बर्नार्ड वरेनियस या Immanuel Kant, Hettner, Hartshorne, Hutton, Carl Ritter, इन सभी लोगों ने अपने आइडियाज़ दिए हुए थे इस कॉन्सेप्ट ऑफ रीजन को लेकर के। इनफैक्ट अगर हम specially to the cultural region के बारे में बात करें तो हमें वर्क देखने को मिलता है विडाल डेला ब्लाश में, सिमिलरली हार्टशोन के आइडियाज़ से। तो ये कुछ एरियाज़ हैं जहां पर हमें Cultural रीजन के बारे में पता चलता है। अब अगर हमें Cultural रीजन के बारे में स्टडी करना है तो हमें पहले पता होना चाहिए कि आखिर में ये जो कल्चर है वो डेवलप होता कैसे है। और कल्चर के डेवलप होने के लिए हमें उस एजेंट की पहले तलाश करनी पड़ेगी जो कल्चर को डेवलप करता है। तो कल्चर का जो डेवलपमेंट है वो ह्यूमन के इवोल्यूशन से हमें देखने को मिल जाती है। Evolution of man and different races of man. हम अगर ह्यूमन के इवोल्यूशन के बारे में बात करें तो शुरुआत तो हालांकि जो स्टडी की गई थी वो लैमार्क और फिर डार्विन के द्वारा भी की गई थी। इनफैक्ट अगर हम लोग देखें तो जो ह्यूमन है, ह्यूमन का इवोल्यूशन हमें बेसिकली चार तरीके से देखने को मिल जाता है। एक है natural selection, variation, struggle to exist and survival of the fittest की थ्योरी। जो ह्यूमन का इवोल्यूशन हुआ है वो बहुत ही ग्रेजुअल तरीके से हुआ है, लेकिन वो सिंपल टू कॉम्प्लेक्स अलग-अलग फॉर्मेट में हुआ है। ऐसा बिलीव किया जाता है कि जो शुरुआत हुई थी वो एक सेल सिस्टम से स्टार्ट हुई थी, जो कि एक सिंगल सेल था। धीरे-धीरे ये singular cell ultimately multi cellular और फिर एक कॉम्प्लेक्स बॉडी में तब्दील हो गया। डार्विन ने अपनी थ्योरी अल्टीमेटली दी in a format of theory of evolution, और ये जो इवोल्यूशन की थ्योरी है यही ultimately survival of the fittest या फिर सीरीज ऑफ नेचुरल सिलेक्शन के फॉर्मेट में हमें देखने को मिल जाती है। हमें जो ये इवोल्यूशन है वो पांच प्रोसेस के थ्रू देखने को मिल जाता है। ये प्रोसेस है mutation, genetic recombination, chromosomal abnormalities, reproduction, isolation and natural selection. इन पांचों का नाम भी आप लोगों को ध्यान रखना है क्योंकि फ्लोचार्ट वगैरह बनाने के लिए काफी इस्तेमाल होगा। अब हम देख लेते हैं कि आखिर में ह्यूमन का इवोल्यूशन है उसके डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस क्या-क्या रहे हैं। अब डिफरेंट स्टेजेस में अगर बात करें तो हमारे पास में जैसे ड्रायोपिथिकस हो गया, रामापिथिकस हो गया, Australopithecus, Homo erectus, Homo sapiens Neanderthal and last में होमो सैपियंस सैपियंस। शुरुआत को जो ह्यूमन था उसे हम लोग ड्रायोपिथिकस के नाम से भी जानते हैं। ये हम ancestor to both of man and ape के फॉर्मेट में देख ले सकते हैं। नॉर्मली इनकी जो फॉसिल्स मिले हैं वो हमें चाइना, अफ्रीका, यूरोप और इंडिया से देखने को मिल गए हैं। यानी कि ये जो ड्रायोपिथिकस का एरिया था मेनली वो इस एरिया से ही शायद रहे होंगे। ये लोग ओक, वुड, एप थे और इनकी जो बनावट है वो बंदरों से ज्यादा मिलती थी, एप से बेसिकली ज्यादा मिलती जुलती हमें देखने को मिल जाती थी। ट्रॉपिकल एरियाज में थे और डेंसली फॉरेस्टेड एरिया में प्राइमरली ये देखने को मिल जाते हैं।
अब इसके बाद से हमें एक डेवलपमेंट देखने को मिलती है in a format of human evolution, और ये जो ह्यूमन इवोल्यूशन है वो अब रामापिथेकस में तब्दील हो गई थी। Ramapithecus Shivalik range in Punjab और बाद में अफ्रीका और साउथ अफ्रीका, सऊदी अरेबिया के एरिया से भी हमें इसके फॉसिल्स बरामद हुए हैं। ये ओपन ग्रासलैंड एरिया में रहते थे। दो तरीके के एविडेंस हमें इनके जो ह्यूमनॉइड स्टेटस है उसको कंफर्म करते हैं। पहला, इनका जो दांत था वो इनेमल थिकेंड हो गया, यानी कि जो व्हाइट व्हाइट दांत है वो व्हाइट व्हाइट हो गया। जानवरों के दांत आपने देखे होंगे और ह्यूमन के दांत को देखिए, आपको एक इनेमल की डिफरेंस देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा जो कैनाइंस हैं, जो जानवरों में देखेंगे बड़े-बड़े होते हैं चीरने फाड़ने के लिए, वो छोटे-छोटे हो गए। इसके अलावा जो जॉ है वो जॉ, ह्यूमन जॉ भी अब रोबस्ट हो गई। इसके अलावा हाथ से फूड को उठाने, डिफेंसिव काम करने और एक्स्ट्रापोलेशन में भी, यानी कि अब खड़ा होकर के चलने के लिए भी अब ये लोग धीरे-धीरे अपने आप को इवॉल्व कर लिए थे। इसके बाद से नेक्स्ट इवोल्यूशन हमें देखने को मिलती है ऑस्ट्रेलोपिथेकस के फॉर्मेट में। ऑस्ट्रेलोपिथेकस का जो फॉसिल है 1924 में साउथ अफ्रीका से बरामद किया गया था। ये लोग ग्राउंड पे रहते थे, चलते थे इरेक्ट होकर के, यानी खड़े होकर के लोग चलते थे और साथ में स्टोन्स का इस्तेमाल करते थे as a format of weapon. 4 feet लंबे थे और इनका वेट जो है वो 60 टू 80 पाउंड था, जो हमारे किसी काम का नहीं है। होमो इरेक्टस ये एक इंपॉर्टेंट इवोल्यूशनरी डेवलपमेंट के फॉर्मेट में हम लोगों को देखने को मिलता है। इसका जो पहला फॉसिल है वो जावा में मिला था हमें और इसे हम पिथेकैंथ्रोपस इरेक्टस के नाम से भी जानते हैं। ये एक मिसिंग लिंक है बेसिकली मैन और एप के बीच में, यानी कि ह्यूमन के सबसे नियरेस्ट तो हम नियंडरथल बोलते हैं, लेकिन उसके बाद से होमो इरेक्टस ही माना जाता है। इसे पीकिंग मानव यानी पीकिंग मैन के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि यहाँ चाइना में इसके फॉसिल की डेवलप मतलब कि डिस्कवरी हुई थी। इसके जो स्पेसिमेन थे उससे हमें क्रैनियल कैपेसिटी यानी कि जो ब्रेन के सोचने की क्षमता होती है उसके बारे में हमें पता चलता है। हमें यह भी पता चलता है कि ये लोग कम्युनिटी में रहना शुरू कर दिए थे। इसके अलावा क्वार्ट्स से ये अपने टूल्स वगैरह बनाया करते थे। इसके अलावा बोन, हड्डियों से, लकड़ियों को, इन लोगों को भी टूल के फॉर्मेट में यूज किया जाता था। हंटिंग का काम करते थे और इनको आग का यानी फायर का भी इस्तेमाल करना कैसे है ये इसके बारे में इनको जानकारी थी। ये लोग केव्स में यानी गुफा बना करके अल्टीमेटली रहते थे, यानी कि इन लोगों को एक थ्रेट भी था कि कहीं ना कहीं जंगली जानवर या किसी तरीके का इनको अगर नुकसान होगा तो इसके लिए ये लोग एक सेफ प्लेस में रहते थे। नेक्स्ट हमारे पास निएंडरथल मानव या फिर होमो सैपियंस निएंडरथल भी बोलते हैं इसे। ये ह्यूमो, होमो इरेक्टस का एक इवॉल्व पोर्शन देखने को मिल जाता है। इनकी जो इवोल्यूशन हुई थी वो दो सब कैटेगरी में थी, एक निएंडरथल और दूसरा होमो सैपियंस। इनकी जो क्रैनियल कैपेसिटी है वो बढ़ करके 1200 टू 1600 हो गई थी। अगर आज की डेट में अगर हम लोग बात करें तो हमारे पास में जो क्रैनियल कैपेसिटी ह्यूमन की है वो 1800 तक मानी जाती है, मतलब वेरी करते रहता है, 1000 से 1800 के बीच में ये वेरी करता रहता है। अब यहां पर लोग बड़े-बड़े मतलब जो हथियार हैं उसके थ्रू अल्टीमेटली ये बन करके रहना देखना शुरू कर दिए थे।
होमो सैपियंस सैपियंस ये आज का मानव है जो अपने आप में काफी डेवलप्ड मानव माना जाता है। इसकी क्रैनियल कैपेसिटी 1350 या फिर 1800 तक ये हो सकती है। हंटिंग करते थे और ये अब कम्युनिटी बना करके और अलग-अलग फॉर्मेट में ये लोग रहना शुरू कर दिए थे। ह्यूमन का जो इवोल्यूशन है या जो ह्यूमन का डेवलपमेंट है, ऐसा नहीं है कि हर जगह पर एक जैसा ही रहा है, क्योंकि ज्योग्राफिकल कंडीशंस अलग-अलग रही हैं, चाहे वो टेरेन के फॉर्मेट में हो या फिर क्लाइमेट हो या फिर वेजिटेशन हो। तो कहीं ना कहीं हर जगह पर हमें डिफरेंट टाइप के species in a format of human development देखने को मिल गए थे। इन्हें हम स्किन के कलर, आंखों के जो कलर है, facial expression, body structure, hair colour, hair type, इन सब फॉर्मेट में हम लोग इसको देख सकते हैं। इनफैक्ट एक अमेरिकन एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं जिनका नाम है कार्लटन एस कून, नाम याद रखना है इनका। इन्होंने पांच तरीके के रेसेस के बारे में बात किया हुआ था। एक कॉकसाइड जो कॉकस के एरिया में रहते थे, Negritos, Negroid, Capoid, Mongoloid and Australoid. अब ये जो ऑस्ट्रेलॉइड का एरिया है या फिर ऑस्ट्रेलॉइड के जो लोग हैं, बेसिकली ये हमारे द्रविडियन इंडिया के भी लोग सेम रेस के ही देखने को मिल जाते हैं। मंगोलॉइड्स के बारे में अगर बात करें, जो तिब्बतन का एरिया है, चाइना एरिया है या फिर जो हमारे नॉर्थ ईस्ट का एरिया है, ये भी अल्टीमेटली हमें मंगोलॉइड रीजन के देखने को मिल जाते हैं। सिमिलरली इसी तरीके से कैपॉइड हो गए या अफ्रीकन एरिया में थे, देवर बुशमैन्स, नेग्रॉइड इसी तरीके से ब्लैक रेस थे और कॉकसाइड कॉकस के एरिया में प्राइमरली रहते थे। नेक्स्ट आती है हमारी cultural evolution and stages. Morgan and Taylor ने इस कल्चरल इवोल्यूशन के डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस के बारे में बताया था। प्राइमरली हमें तीन इवोल्यूशन देखने को मिलते हैं, एक savagery, barbarism and civilisation. Basically यहाँ पर ज़्यादा कुछ खास है नहीं, बस एक चीज़ बताई गई है सैवेगरी, जहाँ पर लोग अब जैसे जो आदिमानव जिनको हम लोग बोल देते हैं, आप वैसे समझ लीजिए कि यहाँ पर, अ, पुराने टाइम के लोग बेसिकली थे जिनके पास में कोई वेपन्स नहीं थे, कुछ नहीं था। They were using fire, fishing, hunting, bow and arrow, यही सब चीज़ें केवल करते थे और अपनी जो ज़िंदगी थी वो एक आदिमानव के बेसिस पर ही यहाँ पर ये लोग गुजारते थे। यहाँ पर सिबलिंग्स मैरिज जो थी वो प्रोहिबिटेड थी, बाकी सारी चीज़ें ऐसे ही चल रही थी। They were, uh, living in communities only. फिर उसके बाद से नेक्स्ट फेज होती है बारबरिज्म की, जो अल्टीमेटली एक क्लैन एंड कम्युनिटी डेवलपमेंट शुरू हो जाती है। यहाँ पर animal domestication, plant domestication, agriculture, iron use, ये सारी चीज़ें स्टार्ट हो गई थी। फिर उसके बाद से सिविलाइजेशन हो जाती है, जहां पर जितने भी हमें पॉलिटिकल स्टेट या फिर social intermingling, social, uh, laws, inter relations, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिल जाती हैं। खैर इसका ज़्यादा कुछ खास काम है नहीं, अगर आप, अ, इंट्रोडक्शन के तौर पर यूज़ करना चाहें तो यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेजर जो क्वेश्चन बनता है वो होता है इस कल्चरल रियल्म को लेकर के। कल्चरल रियल्म का मतलब ये होता है एक ऐसा एरिया, एक ऐसी कम्युनिटी या एक ऐसा जोन जहां पर हमें एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ कल्चर की रिफ्लेक्शन देखने को मिल जाती है और इसे ही हम लोग बोलते हैं कल्चरल रियल्म। ऑब्वियसली ये जो कल्चर होगा with the time obviously it will change. Change होने के पीछे सीधा कारण ये है कि समय के साथ में चीज़ें बदलती हैं और बदलने के साथ में अल्टीमेटली लोगों के प्रैक्टिसेस भी बदल जाते हैं। जैसे एक टाइम था जब सती सिस्टम को प्रैक्टिस किया जाता था, लेकिन आज की डेट में सती सिस्टम को हम प्रैक्टिस नहीं करते हैं।
तो ये एक डायनामिक कंसेप्ट के तौर पर हमें देखने को मिल जाता है। क्रॉस फर्टिलाइजेशन के थ्रू अल्टीमेटली जो हमारी कल्चर है वो आगे बढ़ते जाती है। इस कल्चर में हमें socio economic, socio religious, economic condition, standard of living, level of technology, ये सारी चीज़ें अल्टीमेटली हमें देखने को मिल जाती हैं। कल्चर को अगर डिफाइन किया जाए तो इसके कई तरीके हो सकते हैं। इसका एक तरीका ये हो सकता है कि कोई एक पर्टिकुलर कम्युनिटी अपनी लैंग्वेज, अपना religion, ethnicity, trade, standard of living, इन सारी चीज़ों को आगे बढ़ाने के लिए और अपना एक ग्रेटिट्यूड टुवर्ड्स द रिसोर्सेज और जो भी उनको सपोर्ट किया उसके प्रति दिखाने के लिए अल्टीमेटली कुछ ना कुछ यहाँ पर ये लोग अपने लॉज या कुछ ना कुछ प्रैक्टिसेस बना देते हैं। धीरे धीरे प्रैक्टिस अल्टीमेटली और भी बाकी लोगों के द्वारा प्रैक्टिस की जाने लगती है और इस तरीके से एक ट्रेडिशन, एक कल्चर निकल करके आ जाता है। इंडिया में अगर बात किया जाए तो हमें कई तरीके के कल्चर देखने को मिल जाते हैं, चाहे वो नॉर्थ इंडिया में हो, चाहे साउथ इंडिया में हो, या फिर नॉर्थ ईस्ट इंडिया में हो, एटसेट्रा एटसेट्रा। और इसीलिए इंडियन कल्चर को हम मोज़ैक कल्चर भी बोलते हैं कि यहाँ पर बहुत सारे कल्चर का अल्टीमेटली हमें एक बास्केट देखने को मिल जाता है। Cultural realm के बारे में बात करें तो एक ये रीजनल लेवल पर एक होमोजेनिटी प्रोवाइड करता है। जैसे हार्टशोर्न के आइडिया ने एरियल डिफरेंशिएशन दिया था, सेम वैसे ही हमें इसी तरीके का एक हमें कल्चरल होमोजेनिटी देखने को मिल जाता है। विडाल डेला ब्लाश, रैटजल, इन लोगों ने अपना कंट्रीब्यूशन दिया था इस कल्चरल रियल्म को डेवलप करने के लिए। इस कल्चरल रियल्म के फॉर्मेट में हमें अलग-अलग तरीके के जो इनक्लेव्स हैं, जिसे हम हर्थ भी बोल सकते हैं, ये सब हमें देखने को मिल जाते हैं। सेवन कल्चरल हर्थ हमें पूरे वर्ल्ड में देखने को मिल जाते हैं, जैसे Nile river, Indus river, Huang Ho river, या फिर Ganga river, Mesopotamia, Meso America, West Africa, ये सारे सात कल, मतलब हमें कल्चरल हेर्थ देखने को मिल जाते हैं। अब यहाँ पर जो सबसे मेजर और सबसे इंपॉर्टेंट क्लासिफिकेशन है वो है ब्रुक एंड वेब की। ये हम लोग आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा यूज़ करने वाले हैं, बहुत ही ज़्यादा यूज़ करेंगे, और चाहे वो इंट्रोडक्शन हो या फिर किसी तरीके का कल्चर हो या किसी तरीके का दूसरे कंसेप्ट हो, इन सभी चीज़ों को हम लोग यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। इसलिए ब्रुक एंड वेब, इसको आप लोग बाय हार्ट कर लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ब्रुक एंड वेब ने अल्टीमेटली अपने आठ वेरिएबल के थ्रू अपना एक कल्चरल रियल्म बनाने की कोशिश की, जिसे हम cultural regionalisation of the world भी बोलते हैं। जैसे race, religion, language, economic unionism, folk habit या diet, dress, belief, etcetera etcetera. और इन आठ पैरामीटर के जरिए अल्टीमेटली चार मेजर कल्चरल रियल्म के बारे में बात किया गया और दो मीजो कल्चरल रियल्म के बारे में बात किया गया। जो मेजर कल्चरल रियल्म है, जैसे ऑक्सीडेंटल कल्चर जो कि हमें क्रिश्चियनिटी एरिया में देखने को मिला, इस्लामिक रियल्म जो हमारा वेस्ट एशिया इस एरिया में देखने को मिला, इंडियन रियल्म इंडियन में, ईस्ट इंडिया जो ईस्ट इंडीज वाला इलाका है या फिर बोल सकते हैं जो सिंगापुर और थाईलैंड ये सब साउथ ईस्ट एशिया वाला एरिया है, यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है। माइनर कल्चरल रियल में साउथ ईस्ट एशियन रियल्म हो गई, मीसो अफ्रीकन और नेग्रो अफ्रीकन रियल्म हो गई, ये हमें दो माइनर कल्चरल रियल्म के फॉर्मेट में देखने को मिल जाती है। अब यहाँ पर देखिए मेजरली जो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा वो पूछा जाएगा ऑक्सीडेंटल Cultural Realm को लेकर के। अब ये जो ऑक्सीडेंटल Cultural Realm है प्राइमरली ये क्रिश्चियनिटी को ही दिखाता है, क्रिश्चियनिटी को ही नॉर्मली शो करता है। अब ये जो क्रिश्चियनिटी है प्राइमरली ये फ्लरिश हुई थी वेस्ट यूरोप से, स्टार्ट हुआ था वेनिस से, अल्टीमेटली रोम और इन सब एरियाज में धीरे-धीरे फैल गया था। तो जो वेस्ट यूरोप का एरिया है ये काफी इंडस्ट्रियलाइज्ड और काफी अर्बनाइज्ड कल्चर को शो करता है। कॉन्टिनेंटल यूरोपियन कल्चर ये अल्टीमेटली पॉलिटिकल और इकोनॉमिक थॉट जो भी इससे इन्फ्लुएंस हुए थे वो बेसिकली क्रिश्चियनिटी के ही इन्फ्लुएंस का एक नतीजा हमें देखने को मिला था। मेडिटेरेनियन यूरोपियन कल्चर के बारे में भी अगर बात किया जाए तो ये भी साउथ ऑफ आल्प्स के एरिया को ही दिखाते हैं। यहाँ पर सेम हमें क्रिश्चियनिटी की ही डोमिनेशन देखने को मिल जाती है। Deep rooted traditional social system is the principal cause for limited economic development in the countries like Spain, Portugal and southern Italy etcetera etcetera, ये सब एरियाज में देखने को मिला। इसके अलावा एंग्लो अमेरिकन और जो ऑस्ट्रेलियन Cultural Realm है ये भी, चूंकि ये सब भी पार्ट थे इसी यूरोपियन कल्चर के, क्योंकि यहीं से लोग निकल करके गए and they developed the areas and they developed civilization in America and Australia, और इसी वजह से यहां पर भी जो Cultural Realm देखने को मिलता है वो यूरोपियन Cultural Realm हमें देखने को मिल जाता है। इसी तरीके से अगर लैटिन अमेरिका के बारे में भी बात करें तो लैटिन अमेरिका में भी सेम इसी तरीके का मेडिटेरेनियन कल्चर देखने को मिलता है। So this is the occidental culture, जहां पर हमें एक क्रिश्चियनिटी का एक इंपॉर्टेंस देखने को मिलता है, क्रिश्चियनिटी का इन्फ्लुएंस देखने को मिल जाता है। The regional architecture has been influenced by Spanish and Portuguese style. Practically all countries maintain economic, social and cultural ties with the Mediterranean countries. तो ये बेसिकली Cultural Realm और कल्चर से रिलेटेड सारे कंसेप्ट थे। ये वो क्वेश्चंस हैं जिनको आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं और साथ ही साथ में हम लोग इसको, अ, डिस्कस करेंगे जब हमारी 8 बजे वाली क्लास होती है वहां पर। तो जितने भी पार्ट है कल्चर को लेकर के, इनफैक्ट आने वाले टाइम में जब हम लोग बात करेंगे, अ, सिस्टम्स एनालिसिस या फिर जो हमारा मॉडल एंड थ्योरीज है, वहां पर भी इन सारी चीजों का हमें एक डेवलपमेंट देखने को मिल जाता है।